हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Educated भारत में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम raja Ram mohan roy से रिलेटेड Top MCQs देखने वाले हैं, वो भी एक्सप्लेनेशन के साथ। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है दोस्तों ये आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, raja Ram mohan roy का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए 1772, यानी कि 1772 में raja Ram mohan roy का जन्म हुआ था। देखिए raja Ram mohan roy का जन्म 22 मई 1772 को बंगाल के राधानगर में एक रूढ़िवादी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। वह एक प्रमुख समाज सुधारक और भारत के सुधार आंदोलनों में एक प्रमुख व्यक्ति थे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनकी डेट ऑफ बर्थ पूछी जाती है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, raja Ram mohan roy ने आत्मीय सभा की स्थापना कब की? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, आत्मीय सभा की स्थापना कब की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी 1815, यानी कि 1815 में raja Ram mohan roy के द्वारा आत्मीय सभा की स्थापना की गई थी। देखिए raja Ram mohan roy ने 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की। इस संगठन का उद्देश्य क्या था? तो इस संगठन का उद्देश्य था हिंदुओं के बीच एकेश्वरवाद और सामाजिक सुधार को बढ़ावा देना। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आत्मीय सभा, एग्जाम, एग्जाम में पूछी गई है कई बार, आपको ये याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी raja Ram mohan roy द्वारा स्थापित ब्रह्म समाज की विचारधारा है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, एकेश्वरवाद, बुद्धिवाद, मूर्ति पूजों का उन्मूलन। ये raja Ram mohan roy द्वारा स्थापित ब्रह्म समाज की विचारधारा रही है। देखिए raja Ram mohan roy द्वारा स्थापित ब्रह्म समाज ने एकेश्वर, एकेश्वरवाद, तर्कवाद और मूर्ति पूजा के उन्मूलन की वकालत की। इसका उद्देश्य धर्म की अधिक तर्कसंगत और सामाजिक रूप से प्रगतिशील व्याख्या को बढ़ावा देना था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। raja Ram mohan roy को अक्सर डैश पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, भारतीय पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है raja Ram mohan roy को। ये आपको याद रखना है क्योंकि सिर्फ इतना क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि भारतीय पुनर्जागरण के जनक किसे कहा जाता है, तो आपको याद रखना है raja Ram mohan roy को। उनके प्रयासों ने भारत में सामाजिक, सांस्कृतिक और बौद्धिक पुनरुत्थान में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए आपको याद रखना है। Ram mohan roy किस प्रथा के उन्मूलन के समर्थक थे? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, सती प्रथा के उन्मूलन के समर्थक थे raja Ram mohan roy. देखिए raja Ram mohan roy सती प्रथा के उन्मूलन के प्रबल समर्थक थे, जिसमें विधवाओं को अपने पति की चिता पर आत्मदाह करना शामिल था। ये एक ऐसी प्रथा थी सती प्रथा, इसका उन्मूलन के लिए सबसे ज्यादा समर्थक कौन रहे हैं? raja Ram mohan roy, और इन्हीं के प्रयासों के कारण ये जो प्रथा है ये भारत से हट पाई थी।
इनमें से कौन सा Ram mohan roy का प्रकाशन था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, वेद और कुरान। यहाँ पे आपको याद रखना है वेद और कुरान, ये raja Ram mohan roy का प्रकाशन था। देखिए Ram mohan roy के प्रकाशन वेद और कुरान ने हिंदू धर्म और इस्लाम के बीच समानता पर जोर दिया। इसका उद्देश्य दोनों धर्मों के बीच समझ को बढ़ावा देना था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वेद और कुरान, ये आपको याद रखना है क्योंकि पूछा जाता है इसका प्रकाशन किसके द्वारा किया गया, तो raja Ram mohan roy के द्वारा। raja Ram mohan roy निम्नलिखित में किसके संस्थापक थे? करेक्ट आंसर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए कई बार पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा बी, ब्रह्म समाज के संस्थापक थे raja Ram mohan roy. देखिए raja Ram mohan roy ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, जो एक सुधारवादी आंदोलन था। इस आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो हिंदू धर्म के भीतर एकेश्वरवाद, तर्कवाद और सामाजिक सुधार को बढ़ावा देना, ये इस जो समाज था ब्रह्म समाज, इसका उद्देश्य था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। रा-, Ram mohan roy के प्रयासों से कोलकाता में किसकी स्थापना हुई थी? करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की गई थी कोलकाता में। देखिए raja Ram mohan roy के प्रयासों ने कोलकाता में संस्कृत कॉलेज की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने भारत में शिक्षा प्रणाली के आधुनिकीकरण और सुधार के लिए काम किया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछा गया है। गिफ्ट टू मोनोथिस्ट के लेखक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, raja Ram mohan roy के द्वारा ही ये लिखी गई है। देखिए गिफ्ट टू मोनोथिस्ट 1809 में raja Ram mohan roy द्वारा लिखा गया था। इसका अनुवाद बांग्ला भाषा में किया गया था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया कि कब और किसके द्वारा ये लिखा गया है, तो आपको याद रखना है raja Ram mohan roy के द्वारा। raja Ram mohan roy किस प्रबोधन के विचारों से प्रभावित थे? यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, फ्रेंच। ठीक है, फ्रेंच के प्रबोधनों के विचारों से प्रभावित थे raja Ram mohan roy. देखिए raja Ram mohan roy फ्रांसीसी प्रबुद्धता के विचारों से प्रभावित थे, जिसमें तर्क, विज्ञान और व्यक्तिगत अधिकारों पर जोर दिया गया था। उन्होंने इन विचारों को सामाजिक और धार्मिक सुधार के अपने प्रयासों में एकत्रित किया। तो ये आपको याद रखना है कि वो किस किस किन विचारों से प्रभावित थे, तो फ्रेंच विचारों से प्रभावित थे। raja Ram mohan roy के प्रयासों ने भारत में किस आंदोलन की नींव रखने में योगदान दिया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, सामाजिक सुधार। कौन सा आंदोलन? सामाजिक सुधार आंदोलन की नींव रखने में योगदान दिया है। देखिए raja Ram mohan roy के प्रयासों ने भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन की नींव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने सती प्रथा के उन्मूलन और महिलाओं के लिए शिक्षा को बढ़ावा देने सहित विभिन्न सुधारों की वकालत की थी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको ये याद रखना है।
raja Ram mohan roy को भारतीय इतिहास के आकाश में एक चमकता सितारा की उपाधि किसने दी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए कई बार रिपीट हुआ है, आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा ये उपाधि दी गई थी raja Ram mohan roy को। भारत में आधुनिक युग के उद्घाटनकर्ता शीर्षक से अपने संबोधन में टैगोर ने raja Ram mohan roy को भारतीय इतिहास के आकाश में एक चमकता सितारा कहा था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार किसने प्रकाशित किया? मिरातुल अखबार के बारे में भी कई बार पूछा गया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी, raja Ram mohan roy के द्वारा प्रकाशित किया गया है ये। देखिए, raja Ram mohan roy ने 1821 में संवाद कौमुदी जो बंगाली साप्ताहिक था और 1822 में कलकत्ता से मिरातुल अखबार जो फारसी की पहली पत्रिका थी इसे प्रकाशित किया था। तो संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार ये दोनों ही पूछा जाता है, इसलिए आपको ये दोनों ही बहुत अच्छे से याद रखना है। लॉर्ड बेंटिक ने Ram mohan roy के प्रयासों के अनुरूप भारत में कौन सा सुधार लागू किया? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सती प्रथा को समाप्त करना, ये सुधार लागू किया था। देखिए, raja Ram mohan roy के प्रयासों के आधार पर लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त करने का सुधार लागू किया था। आपको याद रखना है, पूछा जाता है सती प्रथा का उन्मूलन कब हुआ, तो 1829 में, और उस समय वायसराय कौन था या गवर्नर जनरल कौन था, तो वो थे विलियम बेंटिक, ये आपको याद रखना है। प्रिसेप्ट ऑफ जीसस की रचना किसने की? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, raja Ram mohan roy के द्वारा प्रिसेप्ट ऑफ जीसस की रचना की गई थी। देखिए, raja Ram mohan roy ने 1820 में प्रिसेप्ट ऑफ जीसस पुस्तक लिखी। उन्होंने नए नियमों के सिद्धांत और नैतिकता से चमत्कार को अलग करने की कोशिश की। उन्हें आधुनिक भारत का जनक, अतीत और भविष्य के बीच का पुल और भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी कहा जाता है। तो ये इतने सारे उनके नाम हैं जो पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, आपको ये याद रखने हैं। महिलाओं के लिए, महिलाओं के प्राचीन अधिकारों पर आधुनिक अतिक्रमण किसके द्वारा लिखा गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी कई बार पूछा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, raja Ram mohan roy के द्वारा ही ये लिखा गया है। देखिए, महिलाओं के प्राचीन अधिकारों पर आधुनिक अतिक्रमण raja Ram mohan roy द्वारा 1822 में लिखी गई थी। यह पुस्तक raja Ram mohan roy द्वारा महिलाओं के अधिकारों और सशक्तिकरण की वकालत करने के लिए लिखी गई थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछी गई एग्जाम में, तो इसका ईयर भी याद रखना है और ये क्यों लिखी गई है, तो महिलाओं के अधिकारों के लिए, ये भी आपको याद रखना है। raja Ram mohan roy को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? सबसे ज्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अकबर शाह द्वितीय के द्वारा raja Ram mohan roy को राजा की उपाधि दी गई थी। देखिए, मुगल सम्राट अकबर शाह द्वितीय ने समाज और सुधार में उनके योगदान के लिए Ram mohan roy को राजा की उपाधि से सम्मानित किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट देखिए, किसके अनुसार संपूर्ण मानव जाति एक महान परिवार है जिसकी अनेक राष्ट्र एवं जनजातियां विभिन्न शाखाएं मात्र है? तो ये कथन कहा गया है, बी करेक्ट हो जाएगा, raja Ram mohan roy के द्वारा ही ये कथन कहा गया है कि संपूर्ण मानव जाति एक महान परिवार है जिसकी अनेक राष्ट्र एवं जनजातियां विभिन्न शाखाएं मात्र है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये किसने कहा है आपको याद रखना है, raja Ram mohan roy के द्वारा ये कहा गया है। raja Ram mohan roy द्वारा प्रकाशित पत्र नहीं है, कौन सा नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, केसरी। देखिए जो केसरी है वो इनके द्वारा प्रकाशित नहीं किया गया है, जबकि संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार, ब्रह्मनिकल मैगजीन ये सभी के सभी raja Ram mohan roy द्वारा प्रकाशित किए गए हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी, केसरी। देखिए केसरी बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रकाशित की गई है, जबकि the Brahmanical magazine, Bengali साप्ताहिक संवाद कौमुदी और फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार raja Ram mohan roy द्वारा प्रकाशित की गई है। तो आपको याद रखना है केसरी नहीं है, बाकी ये सभी raja Ram mohan roy द्वारा प्रकाशित की गई है। पश्चिमी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए Ram mohan roy द्वारा स्थापित शैक्षणिक संस्थान को किस नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, हिंदू कॉलेज के नाम से जाना जाता है। देखिए पश्चिम पश्चिमी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए raja Ram mohan roy द्वारा स्थापित शैक्षणिक संस्थान को हिंदू कॉलेज के नाम से जाना जाता था, जो बाद में कोलकाता में प्रेसिडेंसी कॉलेज के रूप में विकसित हुआ। तो आपको याद रखना है कौन सा कॉलेज था, हिंदू कॉलेज के नाम से ये जाना जाता था। सामाजिक सुधारों को बढ़ावा देने के Ram mohan roy के प्रयासों को अक्सर किसके विरोध का सामना करना पड़ा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, परंपरावादी और रूढ़िवादी जो लोग थे उनके विरोध का सामना करना पड़ा है हमेशा raja Ram mohan roy को। देखिए सामाजिक सुधार को बढ़ावा देने के raja Ram mohan roy के प्रयासों को परंपरावादियों और रूढ़िवादियों के विरोध का सामना करना पड़ा, जिन्होंने स्थापित रीति रिवाजों और प्रथाओं में बदलाव का विरोध किया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। बचपन के किस दर्दनाक अनुभव ने उनके अंदर हिंदू पूर्वाग्रहों के खिलाफ आग भड़का दी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अपनी भाभी को सती होना देखना। ठीक है, ये एक दर्दनाक घटना थी। देखिए raja Ram mohan roy द्वारा अपनी भाभी के साथ सती प्रथा को देखने से उनके प्रतिगामी हिंदू रीति रिवाजों और पूर्वग्राहों के खिलाफ लड़ने का दृढ़ संकल्प जागृत हुआ था। उन्होंने बचपन में ये घटना देखी थी, तभी से उन्होंने सोच लिया था कि इन सब चीज़ों को बंद करना है। महानिर्वाण तंत्र के नाम से जाना जाने वाला धार्मिक कार्य किसके द्वारा बनाया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, raja Ram mohan roy और ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा बनाया गया था। देखिए महानिर्वाण तंत्र अंधविश्वासों को चुनौती देने और तर्क संगतता को बढ़ावा देने के लिए raja Ram mohan roy और ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा संयुक्त रूप से बनाया गया एक धार्मिक कार्य था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महानिर्वाण तंत्र पूछा जाता है, आपको ये याद रखना है।
Ram mohan roy कुलीन परिवार से थे। कुलीनवाद का समानार्थी शब्द क्या है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, बहुविवाह और दहेज पर ब्राह्मणों का वर्चस्व, ये कुलीनवाद का समानार्थी है। देखिए, कुलीनवाद ने ब्राह्मण वर्चस्व की एक प्रणाली को संदर्भित किया जिसमें बहुविवाह और दहेज प्रणाली जैसी प्रथाएं शामिल थी। raja Ram mohan roy ने इन प्रतिगामी रीति रिवाजों का विरोध किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की। raja Ram mohan roy की मृत्यु कब हुई थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, 27 सितंबर 1833 को raja Ram mohan roy की डेथ हुई थी। देखिए, 1830 में raja Ram mohan roy अपनी पेंशन और भत्ते के लिए मुगल सम्राट अकबर द्वितीय के राजदूत बनकर यूनाइटेड किंगडम गए थे। 27 सितंबर 1833 को ब्रिस्टल के पास स्टापलेटोन में मेनिंजाइटिस के कारण उनकी मृत्यु हो गई थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट है ये, कई बार पूछी जाती है और कहाँ पर उनकी डेथ हुई है ये भी पूछा जाता है, तो आपको ब्रिस्टल भी याद रखना है क्योंकि एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है। यहीं पर दोस्तों हमारे सारे एमसीक्यूज कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।